हेलो फ्रेंड्स, टेक्निकल S.G पे आप सभी लोगों का स्वागत है। तो आज मेरे पास एक फिलिप का मिनी ब्लूटूथ कनेक्टेड स्पीकर आया है। आज मैं आपको इसको रिपेयर करके दिखाऊंगा। तो इसका प्रॉब्लम क्या है? इसका प्रॉब्लम है बॉक्स को ऑन करने के बाद इसका जो स्पीकर है वो काम नहीं कर रहा है। तो इसको आप कैसे रिपेयर करते हैं, आज मैं इस वीडियो में आपको सब अच्छे से बताऊंगा। तो आप देख सकते हैं मैंने बॉक्स को ऑन कर दिया और इसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है। मतलब इसका जो स्पीकर है उसका कनेक्शन ख़राब हो सकता है या स्पीकर भी ख़राब हो सकता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। ज़्यादातर स्पीकर को ऑन करने के बाद या ऑफ़ करने से पहले एक जो स्पीकर ऑन का जो साउंड होता है वो आता है। तो आप देख सकते हैं इसका कोई साउंड नहीं आ रहा है। स्पीकर को खोलने के लिए आपको दिक्कत हो सकता है, इसीलिए मैं बोल रहा हूँ आप वीडियो को अच्छे से देखिए, उसके बाद ही इसको आप ओपन करिए, नहीं तो ये टूट भी सकता है। स्पीकर को देख के आपको लगेगा इसमें कोई स्क्रू या कुछ भी नहीं है, लेकिन इसमें स्क्रू होते हैं। अगर आप इसको अच्छे से नहीं निकालेंगे तो ये टूट भी सकता है। तो आप देख सकते हैं इसका जो रबर है उसको निकालने के बाद इसमें आपको स्क्रू दिख जाएंगे। तो अगर आपके पास ऐसा ही कोई स्पीकर है वो ख़राब हो चुका है तो आप मेरे वीडियो को देखकर आप रिपेयर कर सकते हैं। तो इसमें तीन स्क्रू लगे हुए हैं, तो पहले मैं तीनों स्क्रू को अच्छे से निकालूंगा, उसके बाद इसको ओपन करूंगा। तो आप देख सकते हैं स्क्रू निकालने के बाद ये ओपन हो जा रहा है। पहले आपको लगेगा इसमें कोई स्क्रू है ही नहीं, लेकिन इसमें भी स्क्रू होते हैं। तो रबर को आप अच्छे से निकालने के बाद स्क्रू को भी निकाल लीजिए और ये बॉक्स आपका ऐसे ओपन हो जाएगा। तो इसमें एक जो ऑडियो किट होते हैं, एक बैटरी होता है और एक स्पीकर लगे हुए होते हैं। तो इसका ये बैटरी देख सकते हैं 3.7 वोल्ट और 400 एम एच की बैटरी लगा हुआ है।
बैटरी का जो पिन है उसको आप अच्छे से बहुत ही ध्यान से निकालिए, नहीं तो आपका जो बैटरी का पिन है वो टूट सकता है और फिर आपको और भी दिक्कत में पड़ना होगा। तो इस स्पीकर का जो साउंड है वो नहीं आ रहा है, तो आप देख सकते हैं इसका जो स्पीकर का वायर है वो टूट गया है, आपको दिख रहा है। अगर आपको नहीं दिख रहा है तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, मैं आपको और भी बारीकी से दिखाऊंगा। तो इसके लिए जो किट है उसको पहले मैं खोलूँगा, उसके बाद आपको बहुत ही अच्छे से दिखाऊंगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो वीडियो के एक लाइक ज़रूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑल कर दीजिए, आपको हर वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। किट का जो स्क्रू है आप ध्यान से निकालिए और आप देख सकते हैं इसका जो स्पीकर का वायर है वो कट गया है, इसीलिए जो स्पीकर का जो साउंड है वो नहीं आ रहा है। तो आपको कुछ भी नहीं करना है, सिर्फ स्पीकर को खोल के स्पीकर का जो वायर है उसको आपको चेंज कर देना होगा। और ऐसे ही अगर आपके पास स्पीकर है और इसको कैसे खोलते हैं तो आप वीडियो को एंड तक देखते रहिए। तो स्पीकर को खोलूँगा, तो स्पीकर को खोलने के लिए भी इसमें भी स्क्रू लगे हुए हैं, तो पहले स्क्रू को निकाल के इसके बाद अच्छे से इसको निकालना होगा। तो चलिए इसको अच्छे से निकाल लेते हैं। तो ऐसे आपका स्पीकर ओपन हो जाएगा। बहुत ही मिनी स्पीकर है और इसका साउंड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है। अगर किसी के पास ऐसा ही स्पीकर है तो आप मुझे कमेंट करके बोल सकते हैं स्पीकर का साउंड अच्छा है या नहीं। इसमें प्लस और माइनस दोनों वायर कनेक्ट होंगे, तो आपको वायर जो भी है आप लगा सकते हैं। अगर आपके पास हेडफोन के वायर है वो भी आप लगा सकते हैं, और अगर अगर आपके पास चार्जर का कोई ख़राब वायर है तो आप उससे भी दोनों वायर निकाल सकते हैं। जुगाड़ तो करना ही पड़ता है, मैं तो हर चीज़ जुगाड़ करके ही लगा देता हूँ। अगर आप ऐसा वायर मार्केट में ख़रीदने जाएंगे तो आपको पैसे लगेंगे, लेकिन आप अगर मेरे वीडियो देखते हैं और मेरे जैसे ही जुगाड़ कर सकते हैं तो जुगाड़ करके ही काम चला लीजिए।
तो मेरे पास रेड और ब्लैक दोनों वायर आ चुके हैं और इसको स्पीकर के साथ अच्छे से सोल्डरिंग कर देना होगा। स्पीकर में प्रिंट हुआ है कौन सा वाला प्लस है कौन सा वाला माइनस है। तो प्लस के साथ रेड वायर और माइनस के साथ ब्लैक वायर आप कनेक्ट कर दीजिए। अगर आपके कोई स्पीकर में प्लस और माइनस का प्रिंट नहीं दिया हुआ है तो कोई भी दिक्कत नहीं है। स्पीकर में प्लस और माइनस का कोई दिक्कत नहीं है, आप जैसे चाहें कनेक्शन कर सकते हैं। तो मेरा दोनों वायर का सोल्डरिंग अच्छे से कंप्लीट हो चुका है और इसको मैं अच्छे से, जैसे मैंने इसको ओपन किया था ऐसे ही अच्छे से फिक्स कर दूंगा। तो आप देख सकते हैं जो मेरा ग्लू है वो निकल चुका है, इसलिए मैं डेंड्राइट का इस्तेमाल कर रहा हूँ। डेंड्राइट से अच्छे से जो कवर है उसको चिपका दूंगा।
अच्छे से सेट करने के बाद जो स्क्रू है सभी स्क्रू को जैसे निकाले थे सभी को अच्छे से टाइट कर देना होगा। मैं आपको हर चीज़ बारीकी से बताता हूँ जैसे आपको कोई भी दिक्कत ना हो, इसीलिए तो सभी स्क्रू को अच्छे से टाइट कर लेते हैं।
तो आपको बहुत ही अच्छे से ध्यान रख के इसको लगाना पड़ेगा। जैसे आप इसको निकाले थे वैसे ही अच्छे से इसको फिक्स करना होगा, नहीं तो इसमें जो पिन लगे हुए रहते हैं वो टूट भी सकता है।
आपका जो ऑडियो किट है उसको आप अच्छे से सेट कर लीजिए।
तो मेरा जो ऑडियो किट है वो भी लग चुका है। अब मैं इसका आपको कनेक्शन बता रहा हूँ। तो जो स्पीकर का जो वायर है उसको आप अपने हिसाब से काट लीजिए और जैसे स्पीकर के कनेक्शन किया हुआ था ऐसे ही प्लस के साथ प्लस और माइनस के साथ माइनस जो ऑडियो किट है उसके साथ अच्छे से सोल्डरिंग कर दीजिए। बस आपका जो स्पीकर है वो वो इसका कनेक्शन कंप्लीट हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं इसमें प्रिंट किया हुआ है प्लस और माइनस, तो प्लस के साथ प्लस और माइनस के साथ माइनस आपको बहुत ही ध्यान से अच्छे से सोल्डरिंग कर देना होगा। हाँ, और एक और बात, आपका जो सोल्डरिंग आयरन है उसको आप ज़्यादा देर किट के साथ टच करके नहीं रखेंगे। अगर आप ज़्यादा देर रखते हैं तो आपका जो किट है वो हीट होके ख़राब भी हो सकता है। आप जितनी जल्दी चाहे आप इसको सोल्डरिंग कर दीजिए।
तो मेरा प्लस वाला वायर सोल्डरिंग हो चुका है। अब जो मेरा माइनस वाला वायर है उसको भी मैं अच्छे से सोल्डरिंग कर दूंगा। एक और बार मैं आपको बता दे रहा हूँ, जो आपका सोल्डरिंग आयरन है उसको आप ज़्यादा देर किट के साथ टच करके नहीं रखेंगे, नहीं तो जो आपका किट है वो ख़राब हो सकता है। तो मेरा प्लस और माइनस वाला जो वायर है दोनों का कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। अब जो मेरा बैटरी का जो पिन है उसको फिक्स कर दूंगा और इसको अच्छे से सेट करके फिर से लगा दूंगा। और अगर आपका कोई ऐसा स्पीकर ख़राब है और उसका चार्जिंग पिन ख़राब हो चुका है, चार्ज नहीं हो रहा है, तो इस पर भी मैंने एक और वीडियो दे रखा है। अगर आप चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक आपको मिल जाएगा। तो इसका जो रबर का जो पिन है आप पहले उसको अच्छे से फिक्स करिए, उसके बाद ही लगाइए। मैं आपको हर चीज़ बारीकी से बताता हूँ। और अभी तक किसी ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो मेरा स्पीकर रिपेयर कंप्लीट हो चुका है, आप देख सकते हैं जैसे मैंने बट ऑन किया इसमें साउंड आ गया। अब मैं आपको मोबाइल के साथ कनेक्ट करके आपको चला के भी दिखाऊंगा। तो मैं पहले ब्लूटूथ कनेक्ट कर लेता हूँ, फिर आपको नो कॉपीराइट वीडियो चला के आपको दिखाऊंगा।